एजरा की पुस्तक अध्याए छे एजरा की पुस्तक अध्याए छे तब राजा दारा की आग्या से बाबल के पुस्तकाले में जहां खजाना भी रहता था खोच की गई और मादे नाम प्रांत के हमता नगर के राजगर में एक पुस्तक मिली जिसमें यह उत्तांत लिखा था कि राजा कुस्रु के पहले वर्ष में उसी कुस्रु राजा ने यहाँ आग्या दी कि परमेश्वर के भवन के विशे जो यरुश्लिम में है अर्थात वह भवन जिससे बरिदान किये जाते थे वहाँ बनाया जाए और उसकी नेव दुरता से डाली जाए उसकी उचाई और चवड़ाई साथ साथ हाथ की हो उसमें तीन रद्दे भारी भारी पत्त्रों के हो और एक परत नई लकड़ी का हो और इनकी लागत राजभवन से दी जाए और परमेश्वर के भावन के जो सोने और चांदी के पात्र नबुक अदने सर ने यरुश्लिम के मंदिर में से निकलवा कर बाबल को पहुचा दिये थे वह लवटा कर यरुश्लिम के मंदिर में अपने अपने स्थान पर पहुचाए जाए और तु उन्हें परमेश्वर के भावन में रख देना अब हे महानत के पार के अधिपती ततने हे सतर बोजने तुम अपने सहचारी महानत के पार के अपार्सकियों के समेथ वहां से अलग रहो परमेश्वर के उस भावन के काम को रहने दो यहुदियों का अधिपती और यहुदियों के पुर्णिये परमेश्वर के उस भावन को उसी किस्थान पर बनाए बरन मयाग्या देता हूँ कि तुम्हें यहुदियों के उन पुर्णियों से ऐसा बरताव करना होगा कि परमेश्वर का वह भावन बनाये जाए अर्थात राजा के धन में से, महानत के पार के कर में से, उन पुरुशों को फूर्ती के साथ खर्चा दिया जाए। सब उन्हें बिना भुल्चुक पति दिन दिया जाए। इसलिए कि वे स्वरग के परमिशों को सुखदायक, सुगंद वाले बली चढ़ा कर राजा और राजकुमारों के दिरगायों के लिए प्राथ ना करें। और परमिश्वर जिसने वहाँ अपने नाम का निवास ठहराया है, वह क्या राजा, क्या प्रजा, उन सभों को जो यह आग्या टालने, और परमिश्वर के भवन को जो यरुशलिम में है, नाश करने के लिए हाथ बढ़ाये, नश्ट करे। मुझ दारा ने यहाग्या दिये है, फूरती से ऐसा ही करना। तब महानत के इसपाय के अधिपती, तत्ने और शतर बोजने और उसके सहचारियों ने दारा राजा के चिप्ठी बहीजने के कारण उसी के अनुसार फूरती से काम किया। तब यहुदी, पूर्निय, हग्य नभी और इद्दो के पोते जकरिहा के नबूत करने से मंदिर को बनाते रहे। और रोतारत भी हुए और इसरायल के परमश्र की अग्या के अनुसार और फारस के राजा कुस्रू दारा और अर्थक्षत्र की अग्या के अनुसार बनाते बनाते उसे पूरा कर लिया। इस प्रकार वह भवन राजादारा के राज्य के छटवे वर्षक में अदार महने के तीसरे दिन को बन कर समाप्त हुआ। और फिर सब इस्रायल के निमित पाप बली करके इस्रायल के गोत्रों की गिंती के अनुसार बारह बकरे चड़ाए। तब जैसे मुसा की पुस्तक में लिखा है वैसे ही उन्होंने परमेश्वर की आरातना के लिए जो यरुशले में हैं बारी बारे से याजको और दल दल के लेवियों को नियुक्त कर दिया। फिर पहले मेने के चवदवे दिन को बंधवाई से आयो हुए लोगों ने फसह माना क्योंकि याजको और लेवियों ने एकमन होकर अपने अपने को शुद्ध किया था। इसलिए वे सब के सब शुद्ध थे। उन्होंने बंधवाई से आयो हुए सब लोगों और अपने भाई याजकों के लिए और अपने अपने लिए फसह के परशुबली किये। तब बंधवाई से लोटे हुए इसराइली और जितने उस तेश की अन्यजातियों की अशुद्ध ताके से इसलिए अलग हो गए थे कि इसराइल के परमश्वर यहवा की खोज करें उन सब होने बोजन किया और अखमिरी इरूटी का परब साथ दिन तक आनन्द के साथ मना आते रहे क्योंकि यहवा ने उन्हें आनन्दित किया था और अश्चुर के राजा का मन उनकी और ऐसा फिर दिया था कि वह परमश्वर अर्थात इसराइल के परमश्वर के भवन के काम में उनकी साहिता करें